जैसे जैसे लोगसबा चुनाओं के घड़ी नजदीक आ रही है वैसे वैसे विपक्ष खेमे में हल चले तेज होती जा रही है नतीजा ये हो गया है कि केंद्र के मोधी सरकार के बढ़ते प्रभाव और भाजपक को लगतार मिलने वाली जीत से ये पार्टियां बॉखलाई हुई नसरा रही है पीजेपी विरोधी दलों की इस बॉखलाहट को समझना है तो आप हाल ही में कुजिनों से जारी उन मलाकातों से समझ सकते हैं जिस दोरान राहुल गांधी और कॉंग्रस सद्यक्ष खड़के के साथ नितीश और शरत पवार जिसे दिगज निता मिल रहे हैं मोधी के खिलाफ तयारी हो रही है इस विपक्ष एक्था को लेकर अभी तक क्या हुआ और किस फॉर्मूले के तहए तो भाजपा से लड़ने की बात हो रही है इन तमाम मुद्धों पर हम नज़र डालेंगे लेकिन उससे पहले इस गड़बंदन को बनाने में जुटे निताओं की मुलाकात कैसी रही उसे जान लीज़े बिहार के मुखे मंतरी नितेश कुमार और डिप्टी सीम तेजसु यादव ने कॉंग्रेस अध्यक्ष मलिका अर्जन खड़गे के आवास पर एक एहम बैठक की इसके बाद तेजसु और नितेश ने आप प्रमुख अर्विन केज रिवाल से मुलाकात की इस बैठक के बाद बिहार के मुखे मंतरी ने कहा कि गड़बंदन को एक चुट करने का प्रियास किया जो रहा है हम सब साथ बैठेंगे और चीज़ों को तैकिया जोएगा हमारी इसी मुद्दे पर अंतिम तोर पर बात हो गई है जिसमें जितने लोग हमारे साथ सहमत होंगे हम उनके साथ बात करेंगे इसके अलावा पिछले दिनों खड़के अंसेबी प्रमुक शरत पमार से मिले जिनके साथ राहुल गांधी भी मौचुद रहे इस और आन ये सबी नेताओं ने बीजबी के खिलाफ एक जुठो कर लड़ने की बात कही इस मुलाकात के बाद कॉंग्रस नेदर राहुल गांधी विहार के सीम की बातों में हामी भरते हुए नजर आए राहुल गांधी ने कहा कि जो नितिश जी कह रहे हैं उनकी बात बिल्कुल सही है विपक्ष को एक करने में बहुत एतिहासिक कदम लिया गया है कितिनी विवख्षी पार्टियों को इखटा करना है ये एक प्रतिक्रिया है विवख्ष کا जो भी नजर्या है उसे हम विक्सित करेंगे और जो भी पार्टियां जिस विचारधहरा की लड़ाई के साथ आना चाहती हैं उसको लेकर चलेंगे जो देश्क और संस्थानों पर आ कॉंग्रेस नेताओं के कुछ बयान देखने होंगे जिसमें वो ये बैठकों को काफी फ्रंट फुट पर बता रहे हैं। किये गए हैं जिनने नितेश कुमार पहले से ही तयार करकर लाए थे। यदि इस फॉर्मूले पर सब सहमत हो जाएं तो गड़बनन बनने से कोई नहीं रोग सकता। मीडिया रिपोर्ट्स में इस मुद्दे पर ये भी जानकारे में लिए है कि नितेश कुमार ने आगा में लोगसबा चुनाव के लिए सीटों के बटवारे को लेकर कुछ फॉर्मूला दिया। जिसके तहट जिस राज या श्वेतर में जिस पार्टी का दबदबा है उसे लीड करने की बात की गई जैसे यूपी में समाजवादी पार्टी मुख्य विपक्ष में हैं तो उसे वहां लोगसबा के ज्यादा सीटे दी जा सकती हैं इसके लावा नितीश कुमार और को विपक्षी दलों के सभी निताओं को एक साथ लाने की जिम्मदारी दी गई है बहरहाल गैर भाजपा दल को एक जुट करने के लिए बिहार के सीम के द्वारा लाए गया फॉर्मला कितना कारगर होगा ये तो आने वाला समय बताएगा लेकिन जिस तरह से नितीश कुमा लेकिन सीटों को बटवारा किसी ग्रहन रूपी चुनौती से निपटने जैसा होगा जिन से बाहर निकलने और केंद्र की मोधी सरकार को हटाने के लिए एक मजबूत गठ जोड की ज़रुरत पड़ेगी बिर रिपोर्ट पंजाब के स्टुटी पी हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूटीब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए